हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में तौसी सीरीज की अगली कॉमिक्स तौसी और ICHCHADHARI NEVLA। तौसी और ICHCHADHARI NEVLA, लेखक ऋतुराज, चित्रांकन राही कदम, संपादन प्रमिला जैन। अपने नकली पुत्र का अपहरण होते ही तौसी ने प्रतिज्ञा कर ली कि वह अपहरणकर्ताओं को जीवित नहीं छोड़ेगा। अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए वह कल्पदेश जा पहुंचा। नाग बाबा जानते थे कि कल्पदेश के राजा को एक ऐसी मंत्र शक्ति प्राप्त है कि तौसी उसे नहीं काट सकता, केवल तौसी का पुत्र ही उसे काट सकता है। ये जो पार्ट है वो तौसी का पुत्र का अगला भाग है और तौसी का पुत्र चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है और तौसी की सभी कॉमिक्स आपको तौसी की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तौसी कल्पदेश पहुंचा और उसने सामरी चंडमुंड का खात्मा कर दिया। गौरिल्ला को सामरी ने अपने जादू से बंदर बना दिया था। तौसी को पता चलता है कि उसका नकली पुत्र नेवला देवता के समक्ष बलि चढ़ाया जाएगा। अब तौसी को इस पुत्र की रक्षा करनी थी। जंगल में तौसी और गौरिल्ला जो बंदर बन चुका था। बताओ ये नेवला देवता कहाँ रहता है? गोरिल्ला, अगर तुमने मेरे साथ वफादारी की तो तुम्हें मैं फिर से वास्तविक रूप दे दूंगा। हे आका, मैं तो पहले ही तुम्हारा गुलाम बन चुका हूँ। बस एक बार मुझे गोरिल्ला बना दो, मैं पृथ्वी लोक चला जाऊंगा और फिर कभी पाताल लोक में नहीं आऊंगा। तौसी बंदर बने गोरिल्ला के साथ नेवला पहाड़ की ओर बढ़ रहा था। चलो नेवला पहाड़ पर। तौसी चोर बनकर जेल में घुसा था, जहां कल्प देश के राजा ने तीनों अपहरणकर्ताओं को डाल दिया था, क्योंकि कल्प देश के राजा को पता चल चुका था कि अपहरण किया गया शिशु तौसी का पुत्र नहीं है। सामरी और चंडमुंड के खात्मे के बाद गौरिल्ला को साथ लेकर तौसी जेल से भाग निकला। यह समाचार राज्यसभा में पहुंच गया। कल्प देश की राज्यसभा में राजा तुर्क सेन, सारे गुप्तचरों को कल्प देश में फैला दो और पता लगाओ कि वह चोर कौन था जिसने यह उत्पात किया है। कल्प देश के गुप्तचर पूरे राज्य में फैल गए। उधर तौसी, यह तूफानी नदी है, इसके दूसरी ओर नेवला, नेवला देवता का पहाड़ है। तूफानी नदी? हाँ, इसकी धारा इतनी तीव्र बहती है कि पत्थर भी तिनके की तरह बह जाते हैं। केवल नेवला देवता का पुजारी गुंबद ही इस धारा को पार कर सकता है। अरे हम इसे पार करके दिखाएंगे। आप ऐसी भूल मत करना, आप बह जाएंगे। बेटे गौरिल्ले, मैं पानी के ऊपर पक्षी बनकर उड़ सकता हूँ, मुझे तैरकर नदी पार करने की जरूरत नहीं। समस्या यह है कि मैं तो पार हो जाऊंगा, परंतु तू कैसे पार होगा? इसके लिए एक काम करते हैं, मैं रस्सी लेकर पार उतरूंगा। रस्सी का एक छोर यहाँ पेड़ पर बांध देंगे, दूसरा दूसरी तरफ। बात समझ में आ गई, मैं रस्सी पर झूलते हुए पार चला जाऊंगा। तौसी ने रस्सी का प्रबंध किया। रस्सी का एक छोर पेड़ से बांधने के बाद तौसी ने पक्षी का रूप धारण किया। अब मैं रस्सी का छोर लेकर उड़ते हुए दूसरी तरफ जाऊंगा। नदी पार पहुंचते ही तौसी अपने रूप में प्रकट हुआ। इसे इस पेड़ से बांध देता हूं। आ जाओ गोरिल्ला।
जब गौरिल्ला बंदर रस्सी पर झूलता आगे बढ़ रहा था, हैं, ये बंदर? गुंबद ने देख लिया। नेवला देवता के भक्त गुंबद के रहते कोई इस नदी को पार नहीं कर सकता। ले बंदर, नदी पार कैसे होती है मैं बताता हूँ। ओह, ये क्या हुआ? रस्सी कट गई। किसने काटी रस्सी? गुंबद आ गया, गुंबद आ गया, आका बचाओ। देखते देखते बंदर बना गोरिल्ला पानी में तिनके की तरह बह गया। ओह, वह तो बह गया। अब आगे का रास्ता कौन बताएगा? यह उस पार कौन है? मेरे रहते हुए ये आगे नहीं जा सकता। जय नेवला देवता, छपाक। जय नेवला देवता। ठाक डिशुम। मुझे अपने वरदान का प्रयोग करना चाहिए। मैं इस तूफानी नदी का स्वामी हूँ। इसका सारा पानी सोखकर दिशा बदल सकता हूँ। ये तो कोई महाबली है। ये तो नदी बहने लगी है। मुझे पक्षी बनकर पानी की धार से बाहर निकलना होगा। है? ये तो पक्षी बनकर उड़ गया। ज़रूर इच्छाधारी है। कहीं ये तौसी तो नहीं है? तौसी एक वृक्ष की डाल पर बैठते ही अपने असली रूप में आ गया। नीचे उतरो, नहीं तो मैं पेड़ उखाड़ दूँगा। ऐ गुंबद, मेरा तुमसे कोई झगड़ा नहीं। क्या तुम इच्छाधारी हो? गुम्बद ने तूफानी नदी का पानी सोखना शुरू किया। ओ, ये तो नदी का सारा जल पीता जा रहा है। अवश्य कोई यक्ष है। गुम्बद ने पानी सोखकर तौसी की तरफ़ फेंका। हाँ, मैं तौसी हूँ। और तुम जानते होगे तौसी का मुकाबला करना कितना कठिन है। हे तौसी, तुम पाताल के सबसे बलवान योद्धा हो, परंतु मैं जब तक ज़िंदा हूँ, तुम आगे नहीं बढ़ सकते। अगर तुमने ऐसा किया तो नेवला देवता मुझे खत्म कर देगा। मरना तो मुझे है ही, फिर यही उचित होगा कि तुम्हारे हाथों मरकर स्वर्ग जाऊँ। परंतु मैं तुम्हारी हत्या नहीं करूँगा, क्योंकि तुम, क्योंकि मुझे तुमसे नेवला देवता की गुफा का रास्ता जानना है। हे इच्छाधारी, अगर तुम उस गुफा तक पहुँच गए तो फिर कभी ना लौट सकोगे, इसलिए वापस लौट जाओ। और अगर मैंने तुम्हें मार्ग बता दिया तो फिर नेवला देवता मुझे ज़िंदा ही जलाकर राख बना देगा। नेवला देवता से तुम्हारी प्राण रक्षा मैं करूँगा। एक बात याद रखो, अगर तुमने नहीं बताया, तब भी मैं उस गुफा तक पहुंचकर ही रहूँगा। इसलिए उचित है कि तुम मेरे मित्र बनकर मेरा साथ दो। अब मरना तो है ही तो क्यों ना तुम्हारा मित्र बनकर मरा जाए। ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त होगी। क्या? यदि तुम गुफा में प्रवेश करने और बाहर आने में सफल हो गए तो तुम मेरी बेटी नैना को नेवला देवता के चंगुल से मुक्त करके ही बाहर आओगे। मुझे शर्त मंजूर है। मेरी बेटी नैना को नेवला देवता ने तंत्र जाल से कैद कर रखा है, इसलिए उसकी हर आज्ञा का पालन करता हूँ। हे इच्छाधारी, मैं इस तूफानी देवी का यक्ष हूँ। मेरी इच्छा के बिना कोई इसे पार नहीं कर सकता। यक्ष होते हुए भी तुम्हारी बेटी कैद कर ली गई। मेरी बेटी उससे प्रेम करने लगी थी। नेवला देवता ने उसके साथ छल किया, उसे अपनी गुफा में ले गया और फिर कभी बाहर ना आ सकी। उसने मुझे भी अपना गुलाम बना लिया। मेरी शक्तियाँ केवल तूफानी नदी तक सीमित हैं। नेवला देवता की गुफाएँ, गुफा में मेरी कोई शक्ति काम नहीं करती।
पहले नेवला देवता मेरी शक्तियों के कारण तूफानी नदी पार नहीं कर पाता था, परंतु बाद में मैं खुद उसका गुलाम बन गया। इस नदी के आकाश पथ पर मेरी बेटी का अधिकार था। कोई पक्षी भी मेरी बेटी की इच्छा के बिना इसे पार नहीं कर सकता था। हम दोनों बाप बेटी इसी नदी के तट पर रहते थे। हे महाबली तौसी, जब से मैं गुलाम बना, नेवला देवता कल देश जाने लगा और उसकी शक्तियाँ बढ़ती चली गईं। क्या वह तूफानी नदी तुम्हारी इच्छा के विपरीत भी पार कर जाता है? हाँ, क्योंकि वह भी तुम्हारी तरह इच्छाधारी है। पहले वह अपने पहाड़ पहाड़ी से पार नहीं आता था, पर मुझे गुलाम बनाने के बाद कल्प देश में उसने ऐसी तबाही मचाई कि कल्प देश को भी उसे देवता मानना पड़ा और बलि चढ़ाकर उसे खुश करने लगे। कल्प देश वाले नेवला देवता को खुश करने के लिए हर पूर्णमासी की रात बलि चढ़ाते हैं। वह हर पूर्णमासी को खून पीता है। तब तो वह देवता के नाम पर कलंक है, राक्षस है वह। और हे गुंबद, मैं इस नेवले का ही खात्मा कर दूँगा। ना रहेगा बाँस, ना बजेगी बांसुरी। हे सर्वदेश के राजा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अगले दिन कल देश की राज्यसभा में गुप्तचरो, क्या खबर है? महाराज, वह चोर कोई साधारण चोर नहीं, तौसी है। तौसी? इस वक्त कहाँ है वह? उसे अब उसने अपनी मौत बुला लिया महाराज। वह नेवला देवता के पहाड़ पर है। हमने उसे तूफानी नदी के दूसरे तट पर देखा है। ओ, इसका अर्थ है कि उसे पता चल चुका है कि उसके नकली पुत्र की बलि देव की बलि नेवला देवता के समक्ष पूर्णमासी की रात चढ़ाई जाएगी और वह उस पुत्र को बचाने की कोशिश करेगा। हा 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 हा। अब तौसी खत्म हुआ समझो, नेवला देवता उसे खत्म कर देगा। किंतु यदि वह वहाँ से भाग निकलने में, यदि वह वहाँ से निकल भागने में सफल हो गया तो महामंत्री, हम उसे भागने नहीं देंगे। हमारी सेनाएँ तूफानी नदी पर पड़ाव डालेंगी और नेवला पहाड़ को चारों तरफ़ से घेर लेंगी। यह विचार उत्तम है। चलिए तैयारियाँ की जाएँ। कल देश की सेना ने नेवला पर्वत चारों तरफ़ से घेर लिया। हम चलकर नेवला देवता के पुजारी गुंबद से मिलकर आते हैं। वह तौसी की हर खबर हमें दे सकता है। महाराज, तुर्कसेन गुंबद की झोपड़ी में पहुँचे। हैं, ये तो खाली है। गुंबद कहाँ है? गुंबद, जहाँ भी अपनी झोपड़ी में पहुंचो, महाराज तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। उधर गुंबद, मैं हवा की तरंगों से कुछ आवाज़ें सुन रहा हूँ। कोई मेरी झोपड़ी में है। कौन है? कल देश का राजा मेरी झोपड़ी में अवश्य कुछ गड़बड़ है। हे राजन, अगर मैं वहाँ ना पहुँचा तो राजा को मुझ पर शक हो जाएगा और ऐसी स्थिति में वह नेवला देवता को खबर पहुँचा देगा। परंतु नदी तो कोई पार ही नहीं कर सकता। कल देश के राजा के पास एक ऐसा तीर है जो संदेश लेकर नेवला देवता की गुफा में पहुँच सकता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं तुलसी कॉमिक्स में तौसी सीरीज़ की कॉमिक्स, तौसी और ICHCHADHARI NEVLA के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।